नमस्कार मित्रों, मैं हूं सी एल विरास और आप पढ़ रहे हो भौतिक भूगोल। भौतिक भूगोल के अंतर्गत हमने पहले भी चर्चा की थी पिछली कक्षाओं में और प्रकाश वर्ष के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिए प्रकाश वर्ष क्या होता है, सबसे पहले इसके बारे में बात करें। पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था कि सबसे जो नज़दीकी जो हमारी गैलेक्सी है उसका नाम है देवयानी। तो पिछली गैलेक्सी जो सबसे पहले हमने कल की कक्षा में पढ़ा था कि जो सबसे जो हमारी जो निकटतम जो गैलेक्सी है उसका नाम है देवयानी और इसको हम एंड्रोमीडा भी कहते हैं। देवयानी, इसको हम एंड्रोमीडा भी कहते हैं। तो देखिए देवयानी है जो एंड्रोमीडा जो हमारी सबसे निकटवर्ती जो गैलेक्सी है, ये जो है 2.4 मिलियन प्रकाश वर्ष हमारे से दूर है। तो 2.4 2.4 मिलियन प्रकाश वर्ष प्रकाश वर्ष दूर हैं। तो देखिए अब प्रकाश वर्ष क्या होता है इसके बारे में हम बात करेंगे। प्रकाश वर्ष तो देखिए जो सूर्य की किरणें हैं, जो प्रकाश की जो किरण के द्वारा अपनी जो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से एक वर्ष में तय की गई दूरी होती है उसको हम क्या कहते हैं? प्रकाश वर्ष। यानी कि प्रकाश की किरण द्वारा, प्रकाश की किरण द्वारा, प्रकाश की किरण के द्वारा तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, ये ध्यान रखना आप, मिनट नहीं है ये सेकंड है। तो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से, स्पीड से, गति से एक वर्ष में, एक वर्ष में तय की गई दूरी, तो एक वर्ष में तय की गई दूरी है उसको हम क्या कहेंगे? प्रकाश वर्ष कहेंगे। उसको हम क्या कहेंगे? प्रकाश वर्ष। तो देखिए प्रकाश वर्ष के बारे में पूछा जाए तो आपको नॉर्मल वेग में ऐसे याद रखना है कि प्रकाश की किरण है जो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से एक वर्ष में जो दूरी तय करती उसको हम क्या कहेंगे? प्रकाश वर्ष कहेंगे। अब देखिए इसको, ये दूरी है प्रकाश वर्ष है, इसको हम क्या कहेंगे, किस प्रकार से देखो इसका मापन होता है। तो 9.46 इंटू टेन की घात ट्वेल्व किलोमीटर। तो देखिए 9.46 इंटू टेन की घात ट्वेल्व किलोमीटर है ये जो प्रकाश वर्ष जो दूरी है, इसको इस प्रकार से हम प्रदर्शित कर सकते हैं। और अगर मीटर में बात करें तो 9.46 इंटू दस की घात पंद्रह मीटर। और ऐसे ही हम सेंटीमीटर में बात करें दूरी को तो 9 पॉइंट सेंटीमीटर में बात करें तो 9.46 इंटू टेन की घात सेवनटीन सेंटीमीटर। तो ये दूरी देखो तीन अलग अलग किलोमीटर सेंटीमीटर तीन अलग अलग इकाइयों में हम इसको प्रदर्शित कर सकते हैं। किलोमीटर में nine point four six into दस की घात ट्वेल्व किलोमीटर और मीटर में वहीं बात करें तो nine point four six into ten की घात फिफ्टीन मीटर और सेंटीमीटर में बात करें nine point four six into दस की घात सेवनटीन। तो इस प्रकार हम प्रकाश वर्ष की दूरी को हम नापन, मापन कर सकते हैं। अब देखिए बात करें, अगला हमारा टॉपिक है आकाशगंगा। देखिए आकाशगंगा क्या होती है, तो विस्तृत ब्रह्मांड के अंतर्गत कई सारी आकाशगंगाएं विद्यमान होती हैं। तो आकाशगंगा के बारे में वैसे <clears throat> सभी भूगोल के विद्यार्थी अमूमन नॉर्मल वे में जानते ही हैं। तो देखिए आकाशगंगा है वो संरचनात्मक रूप से तीन, इसके तीन भाग होते हैं। आकाशगंगा के जो तीन संरचनात्मक भाग होते हैं, अब देखिए कौन कौन से भाग होते हैं। जो पहला भाग है वो है केंद्रीय भाग। केंद्रीय यानी जो सेंट्रल जो पार्ट होता है, सेंट्रल जो भाग होता है, उसमें देखो आकाशगंगा के जो केंद्रीय भाग में क्या क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो केंद्रीय भाग को हम बल्ज भाग भी कहते हैं। इसको हम कौन सा भाग कहते हैं? बल्ज भाग भी कहते हैं। केंद्रीय भाग को बल्ज भाग भी कहा जा सकता है या कहते हैं। तो देखिए गैलेक्सी के सबसे भारी जो तारे होते हैं, गैलेक्सी के सबसे जो भारी तारे, तो देखिए हमारी गैलेक्सी के जो भारी जो तारे होते हैं, जो वेट वाले होते हैं, वजन वाले होते हैं, और उनके साथ में जो ब्लैक होल होते हैं वो इस केंद्रीय भाग में स्थित होते हैं, ब्लैक होल। तो देखिए आकाशगंगा के जो केंद्रीय भाग में भारी तारे और ब्लैक होल ये स्थिति स्थित होते हैं। अब देखिए मध्यवर्ती भाग के बारे में बात करें या मध्यवर्ती भुजा के बारे में बात करें तो देखिए हमारी आकाशगंगा के जो मध्यवर्ती भाग है उस मध्यवर्ती भाग में क्या होता है, जो युवा तारे हैं, युवा और परिपक्व जो काफ़ी समय से पुराने जो परिपक्व अवस्था में है, युवा अवस्था में है, तो देखिए युवा युवा तारे और परिपक्व तारे हैं उनको इसके अंतर्गत हम शामिल करेंगे। युवा परिपक्व, तो आकाशगंगा के मध्यवर्ती भाग में युवा व परिपक्व तारों को शामिल किया जाता है। ये इसमें स्थिति स्थित होते हैं। और जो हमारा जो सूर्य है, जो हमारा जो सूर्य है वो मंदाकिनी मिल्की वे की इसी भुजा में स्थित है। तो देखिए जैसे कह दें जो हमारा सूर्य है वो आकाशगंगा के कौन से भाग में स्थित है भाई? पूछा जा सकता है, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। देखो डीपली प्रश्न बनने लगे आजकल एग्जाम में, और ऐसा पूछा जा, जा सकता है कि जो हमारा सूर्य है वो आकाशगंगा के कौन से जो संरचनात्मक भाग में अवस्थित है या उसके अंदर विद्यमान है। तो देखिए वो मध्यवर्ती भाग है। कौन सा भाग है? मध्यवर्ती भुजा वाला भाग है। यानी का ऐसा कहा जा सकता है जो सूर्य है वो एक तारा है और वो युवा या परिपक्व तारों की श्रेणी में आता है। तो देखिए एक बार पुनः आप देखिएगा, जो सूर्य है, जो हमारा सूर्य है वो आकाशगंगा के मध्यवर्ती भुजा वाले जो संरचनात्मक भाग के अंतर्गत शामिल है। अब देखिए जो तीसरा जो हमारा आकाशगंगा का संरचनात्मक भाग है वो है आपका बाह्य भुजा। अब देखिए बाह्य भुजा में क्या होता है, इसमें जो नए जो तारे होते हैं, जो नवीनतम जो नए तारे होते हैं, तो नए तारों का भंडार होता है इसमें। तो बाह्य भाग में नए तारों का भंडारण होता है, नए तारों का भंडार, यानी कि जो नए तारे हैं वो आकाशगंगा के बाह्य भुजा के अंतर्गत अवस्थित होते हैं। ठीक है, तो ये आपके आकाशगंगा के बारे में बात हो गई। अब देखिए <clears throat> जो हमारा सबसे जो नज़दीक का जो तारा है सूर्य के अलावा, सूर्य को छोड़ करके, सूर्य के अलावा, सूर्य के अलावा जो हमारा जो समीप का या निकटवर्ती जो तारा है वो कौन सा है, तो आप ध्यान रखोगे ये है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। मैं यहाँ लिख देता हूँ प्रॉक्सिमा सेंचुरी। प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो हमारे नज़दीक तारा है सूर्य के अलावा, वैसे सबसे जो निकटवर्ती तारा वो तो सूर्य है, लेकिन सूर्य के अलावा अगर पूछा जाए कि सूर्य के अलावा जो हमारा निकटवर्ती जो तारा है वो कौन सा है, तो वो है आपका प्रॉक्सिमा सेंचुरी। अब देखिए ये 4.2 प्रकाश वर्ष दूर है। अब कितना दूर है? 4.2 प्रकाश वर्ष दूर है। अब देखो हमने पहले ही बात की प्रकाश वर्ष क्या होता है, ठीक है, तो तारों की जो दूरी को प्रकाश वर्ष में नापा जाता है। तो प्रॉक्सिमा जो सेंचुरी है, जो हमारे सूर्य के अलावा जो हमारे निकटवर्ती तारा है वो 4.2 प्रकाश वर्ष हमारे से क्या है, दूर है। अब देखिए बात करते हैं अगला जो हमारा टॉपिक है ब्रह्मांड वर्ष, यहाँ पे इसको हम कॉस्मोस ईयर भी कहते हैं। तो देखिए ब्रह्मांड ईयर क्या होता है, कॉस्मोस ईयर क्या होता है, इसके बारे में बात करते हैं। तो हमारे सूर्य को मंदाकिनी या मिल्की वे के सहारों और परिक्रमा करने में 25 करोड़ वर्ष, कितने, कितना समय लगता है, 25 करोड़ वर्ष।
तो हमारे सूर्य को मंदाकिनी या मिल्की वे के सहारों और परिक्रमा लगाने में कितना समय लगता है? 25 करोड़ वर्ष। बस ये 25 करोड़ वर्ष आप याद रखोगे, ये 25 करोड़ वर्ष का जो समय लगता है इसको ये हम क्या कहते हैं? कॉस्मोस ईयर कहते हैं। ठीक है, तो ब्रह्मांड वर्ष कहो या कॉस्मोस ईयर कहो, ये दोनों सेम ही है। और ये सूर्य की जो मंदाकिनी है, जो हमारी मिल्की वे है, वो सारा और परिक्रमा करती है और उसमें कितना समय लगता है? 25 करोड़ वर्ष। और ये 25 करोड़ वर्ष जो समय लगता है उसको ही हम क्या कहते हैं? कॉस्मोस ईयर कहते हैं या ब्रह्मांड वर्ष कहते हैं। ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ब्रह्मांड वर्ष का समय कितना होता है या कितना समय होता है ब्रह्मांड या कॉस्मोस ईयर में, तो आपके देखिए ऑप्शन आएगा 25 करोड़ वर्ष, वो आपका सही उत्तर होगा। तो इस बात को आप ध्यान रखोगे, ब्रह्मांड वर्ष या कॉस्मोस ईयर में 25 करोड़ वर्ष का समय होता है। अब देखिए जो अगला हमारा टॉपिक है, अब बिंदु है सॉरी, वो है चंद्र सीमा। देखिए चंद्र सीमा क्या होती है? चंद्रमा की सीमा, उसको चंद्र सीमा कहते हैं। तो देखिए एक विद्वान हुए है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर महोदय के अनुसार उन्होंने ज्ञात किया कि जो सूर्य से 1.44 गुना अधिक पदार्थ हैं। तो देखिए चंद्र सीमा में क्या है, सूर्य से जो हमारा सूर्य है, सूर्य से कितना अधिक है भाई? One point double four, one point double four गुणा, यानी एक पॉइंट चार चार गुणा अधिक पदार्थ इस चंद्र सीमा के अंतर्गत पाया जाता है। अधिक पदार्थ पाया जाता है किससे? सूर्य से। चंद्र सीमा के अंतर्गत वन पॉइंट डबल फोर गुणा अधिक पदार्थ पाया जाता है। अब देखिए स्टीफन हॉकिंग के द्वारा भी जो कृष्ण वीवर है, स्टीफन हॉकिंग के बारे में हमने पिछले कक्षा में भी चर्चा की थी। तो स्टीफन हॉकिंग महोदय के द्वारा कृष्ण वीवर, कृष्ण वीवर या ब्लैक होल, कृष्ण वीवर का अर्थ क्या होता है? ब्लैक होल, कृष्ण यानी ब्लैक होल। तो देखिए जो काले काले जो हॉल है, छेद है, ब्लैक वीवर, तो इसके बारे में स्टीफन हॉकिंग ने कहा है कि इसको देखो, स्टीफन हॉकिंग ने इनके बारे में सबसे पहले अध्ययन किया, तो इनको हॉकिंग, अ, वि-, विकर्ण भी कहते हैं, हॉकिंग विवरण विकर्ण।
या हॉकिंग विकिरणों भी कहते हैं इनको, बहुत सारी है। तो देखिए हॉकिंग जो विकिरणों के माध्यम से भी ज्ञात किया जाता है। तो देखिए जो कृष्ण विवर है या ब्लैक होल है, इनको ज्ञात करने के लिए स्टीफन हॉकिंग ने सबसे पहले इसके बारे में बताया। तो इसको हॉकिंग विकिरणों के नाम से भी जाना जाता है। तो इनको ज्ञात करने के लिए हॉकिंग हॉकिंग जो विवरण है, विकिरण है, उनके माध्यम से इनको ज्ञात किया जाता है। तो देखिए एक बार पुनः हम देख लेते हैं प्रकाश वर्ष क्या है। इसके बारे में हमने पढ़ा कि जो एक वर्ष के अंतर्गत तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से एक वर्ष में जो तय की गई दूरी है उनको क्या कहेंगे हम? प्रकाश वर्ष कहेंगे। और nine point four six into ten की घात ट्वेल्व किलोमीटर और मीटर में nine point four six into ten की घात फिफ्टीन मीटर इस प्रकार से। और सेंटीमीटर बात करें nine point four six into दस की घात सेवनटीन, तो ये दूरी है। और आकाशगंगा के तीन संरचनात्मक रूपों के बारे में हमने बात की, केंद्रीय भाग, मध्यवर्ती भाग, बाह्य भाग। और ब्रह्मांड वर्ष कॉस्मोस ईयर के अंदर 25 करोड़ वर्ष के समय के बारे में बात की। और चंद्र सीमा के अंदर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर महोदय ने वन पॉइंट डबल फोर गुना अधिक पदार्थ सूर्य से अधिक बताया। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। धन्यवाद।